गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन कैसे हैं आप सब? बच्चों, आज हम ग्रेड फोर मैथमेटिक्स में कैलेंडर पढ़ना और डेट लिखना सीखेंगे। श्रुति के स्कूल में स्वतंत्रता दिवस की तैयारियाँ चल रही थी। श्रुति को कल्चरल प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना था। उसके भाई ने उसे बताया कि फिफ्टींथ अगस्त को तो स्कूल बंद रहते हैं। फिर श्रुति ने भाई को बताया फोर्टीन अगस्त को प्रोग्राम होना है, पर प्रोग्राम के लिए अभी बहुत रिहर्सल बाकी है और सिर्फ़ पाँच छः दिन ही रह गए। भाई ने उसे बताया, आज तो चार तारीख है और अभी तो काफ़ी दिन बाकी हैं। श्रुति सोच में पड़ गई। वह पता लगाना चाह रही थी कि प्रोग्राम में अभी कितने दिन बाकी हैं। उसने भाई से पूछा तो भाई बोला, ये तो बहुत आसान है, इसका पता लगाने के लिए कैलेंडर जानना सबसे आसान तरीका है। चलो, आज मैं तुम्हें कैलेंडर पढ़ना सिखाता हूँ। देखो, ये अगस्त के महीने का कैलेंडर है। अगस्त में 31 दिन होते हैं। हर दिन उस तारीख को बताता है। आज चार तारीख है और दिन बुधवार यानी वेंसडे है। अब हम देखते हैं कि चौदह तारीख को आने में कितने दिन बाकी हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस दिन बाकी हैं। श्रुति ने खुशी से कहा, अरे, ये तो बहुत आसान है। अच्छा मेरा बर्थडे भी तो इसी महीने आता है, सत्ताईस तारीख को। तो बताओ, सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा? भाई ने उसे बताया, देखो, कैलेंडर में हम सात दिन के ग्रुप को देखते हैं। यह सप्ताह या वीक कहलाता है। सप्ताह के सात दिन मंडे यानी सोमवार, ट्यूसडे मंगलवार, वेंसडे बुधवार, थर्सडे वीरवार या बृहस्पतिवार, फ्राइडे शुक्रवार, सैटरडे शनिवार, संडे रविवार। ये सात दिन होते हैं। इन दिनों के नीचे तारीखें लिखी होती हैं। तो ये लिखी है सत्ताईस तारीख। तो बताओ कौन सा दिन है सत्ताईस तारीख को? यस, फ्राइडे यानी शुक्रवार। तो देखा बच्चों, कैलेंडर को देखकर हम यह कितनी आसानी से पता लगा सकते हैं कि किस तारीख को कौन सा दिन होगा। चलो अब थोड़ा तारीख के बारे में भी जानते हैं। क्या आप जानते हो एक साल कितना बड़ा होता है?
देखो, जब आप नई क्लास में आते हो और उस क्लास को पास करके अगली नई कक्षा में चले जाते हो तो इसमें लगा समय पूरा एक साल कहलाता है। एक साल में बारह महीने होते हैं। ये महीने हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। हर महीने में तीस या इकतीस दिन होते हैं। जैसे अगस्त महीने में इकतीस दिन होते हैं और सितंबर में तीस दिन। आप Calender में देख के बाकी महीनों में कितने दिन होते हैं, यह पता लगा सकते हैं। महीने का हर दिन उसकी तारीख होता है। जैसे अगस्त का चौथा दिन चार तारीख कहलाता है। क्या आपको पता है कि तारीख कैसे लिखते हैं? तारीख लिखने में हम सबसे पहले लिखते हैं दिन, फिर महीने का नाम या नंबर और फिर साल का नाम। अब जैसे अगस्त की चार तारीख को लिखना है तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, फोर अगस्त 2021। कई बार हम तारीख को केवल नंबर में लिखते हैं। इसके लिए हम महीनों के क्रम को नंबर में बताते हैं। जैसे अगस्त साल का आठवां महीना है तो तारीख होगी four eight two thousand twenty one. Two thousand twenty one साल का नंबर है। इसी तरह जुलाई की 26 तारीख हम लिखेंगे 26 जुलाई 2021 या 26 सेवन 2021। अब आप कुछ और Date लिखने का प्रयास करें, जैसे इस साल का गणतंत्र दिवस की तारीख यानी 26 जनवरी, शिक्षक दिवस यानी 5 सितंबर, गांधी जयंती यानी 2 अक्टूबर। और हाँ बच्चों, इन सभी डेट्स को लिखकर आप अपने क्लास टीचर मैडम या सर को अवश्य दिखाएंगे। Thank you.